Mr. Modi? Mr. Modi, मेरा सवाल है आप पर दस सवाल डाले ना इन्हों मैं तो इंटरनेक पर हूँ भी नहीं, मालम भी नहीं, देखता भी नहीं, ना क्यूटर, ना फेसबूक, वो दुनिया में ही नहीं लोग बोले दस सवाल आए Mr. Modi? मेरे दस सवाल है पहला सवाल मिस्टर मोडी पंदरा लाग का जो सूट बेने थे न ओबामा आए वक्त मोडी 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 लिखावा था वो काले धंका था या सफेद धंका था मिस्टर मोडी तुमारा सूट चेक पेमिंट से बना या कैश से बना बोलो मिस्टर मोडी रोजाना जो कपड़े उतारते पेंते दिन में 3-3 कपड़े ये कैश के पेमिंट से बन रहे या चेक पेमिंट से बन रहे मिस्टर मोडी मेरा सवाल है बंगाल में बीजेपी जमीन खरीदी साथ तारीख के दिन आज तारीख को आपकी तखरीर हुई वो चेक से खरीदे, कैस से खरीदे मिस्टर मोडी आज अगवारात में कलाएगा आज पता चला बिहार में छे जमीनाग खरीदी बीजेपी अमिश शाह खरीदवाए आज तारीख से पहले बीजेपी के दफातिर बनाने के लिए ये पैसे काले धनके हैं, वाइट धनके हैं मोडी मिस्टर मोडी उन जमीनाग में दक्तर बनाने के लिए अदवांस पेमेंट दे दिये वो काले धनका है या वाइट है कैश है या चेक है मिस्टर मोडी आप गुजरात का इलेक्शन लड़े चलो मैं तुमको चैलेंज करता हूँ हिंदुस्तान की सबसे बड़ी मंदिर में तुम आ जाना माभारत भगवद गीता को सर पे रखके उस मंदिर के भगवान के सर पर हाथ रखके खसम खाके बोलना के जिंदगी में तुम काला धन नहीं कमाएं काला धन नहीं खरीदें मिस्टर मोडी अभी सवाला खतम नहीं हुए मिस्टर मोडी आप बोल रहे हैं 21,000 कौल भी आया जन्धन अकाउंड में मिस्टर मोडी 21,000 जन्धन अकाउंड में अब आया 18,000 कौल सुनो मेरे भाई पुलिस वालो आप भी सुनो दरा ये नरंदर मोडी साहब 2014 की एलेक्शन में 18,000 रुपिया खरच किया भाजपा को एक्तिदार में लाने के लिए 18,000 कौल 21,000 जन्धन के उसमें ऐसा करें ऐसा करें 18,000 कौल काँसे आई मिस्टर मोडी चेक से आया, कैस से आया तूज का धुरा, ऐसा बता रहे मैं ऐसा करा, मैं वैसा करा, लोग मुझे मार देंगे कौन मारेंगे? क्यों मारेंगे? अरे तेरे इस फैसले की वज़ा से तेरी सियासी मात यशीनी है मारने के दुर्व नहीं है आपको शायद मालिम या नहीं मालू है जब मिस्टर मोडी चाय बेशते थे ना जब चाय बेशते थे तो उस वक्त कुछ तीन बरस या पांच बरस मुझे याद नहीं आ रहे के लिए सब को छोड़के वो गयब हो गए येस सही है ना इतने बरस तीन तीन बरस तीन बरस चाय की बंडी चाय की केतली चाय का चुला ठार दार सब छोड़के गयब हो गए ये कहां गए पूछे तो बोले मैं हिमालिया को चले गया मिस्टर मोडी सामान तयार कर लो फिर से हिमालिया जाना अब जरूर जाना काला धंग काला धंग चलो आखरी मेरा सवाल है मिस्टर मोडी तुम टीवी पर आकर कल बोल देना के भारतिया जंता पार्टी का जो अकाउंट है उस अकाउंट में हम कैश नहीं लेंगे सिर्फ चेक लेंगे तो मैं समझूँगा के दियानदा सियासी जमात में कोई भी कैश डाल सकता है आज भी डाल सकता है मालूम आपको गरीब अपने अकाउंट में नहीं डाल सकता धाई लाग डाला तो नोटिस आएगी बीजेपी के अकाउंट में धाई कोड भी डाले तो नोटिस नहीं आती है क्या खानों ने एलान कर दो न हम कैश से नहीं लेंगे चेक से लें किसका फाइदा हुआ किसका फाइदा हुआ काला धन काला धन लिखिलो मेरी बात को लाखो नौकरिया चले गाई जीडीपी गिर जाए बेरोजगारी आजाई क्राइम बढ़ जाएगा यह पुलिस वालों की ड्यूटी और सकत हो जाए बेरोजगार है तो चा करेगा इंसान बता लिया और फिर टीवी में आते हैं जापान से तखरीर कर रहें तो हसरें यों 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 ऐसा ऐसा मांते हसरा है हसरा जापान में हसी आई हिंदुस्तान आया तो बोलने लगा मैंने त्याग दिया किसको त्यागा भाई बड़ा मेहल था तेरा रोल्स रॉइस की गाड़ी थी बच्चे थे बीवी थी कौड़हा रुबिये था जा था जा त्याग दिये एक बुड़ी माहे छोड़कर आगए अपनी निचली दर्ड़े की सियासत के लिए जईव मा को भी खतार में खड़ा दिया बताने के लिए देखो मेरी माँ खड़ी है अफसास अगर उस मुदी के जगा मैं होता तो अपनी मां के लिए मैं खतार में खड़े होता और मां को अपना पैसा देए सिर्फ सिर्फ अदाकारी सिर्फ अदाकारी मैं कहूंगा के मुंबई नगरी के युस्फ फान दिलिप कुमार अमीता बच्चन शारु खान सल्मान खान शर्मा जाना और कहना के हमारे से बड़ा एक्टर तो ये है हाद है रो रहे हैं मुझे मार देंगे मुझे एक फिल्म का गाना याद आ गया कौन सा पिक्चर था मुझे याद नहीं मैं इस्कूल में था जब फिल्मों का शौक था तो वो फिल्मे याद नहीं आ रहा कौन सा फिल्म था मगर ये याद है अमीता बच्चन का फिल्म था वानिता बच्चन गाना गया और वह गाना क्या था हस्ते हस्ते रोना सीखो रोते रोते हसना छीखो जितनी चाबी भरी राम ने उतना चले खिलो ना जितनी चाबियारे से भरी खिलो ना होतना चलना आप यही आलम मुझसे लोग बोले अक्बर साथ आप कुछ नहीं बोल रहे हैं हजार रुपिय की नोट पांच सो की नोट मैं खामोज बढ़ गया फिर बोले तो मैं आद बोलता हूं एक बाशा है अगर उसकी बाशाहत चले गाए वो फखीर होगा सुनिये बाशा है बाशाहत चली गई फखीर हो गया और एक फखीर है फखीरी चले गई बाशाहत आ गई फखीर बाश्या बन गया बाश्या फखीर बन गया लेकिन बाश्या की फखर बाश्या जो फखीर हो गया उसकी फखीरी में भी बाश्या ही जलकती है सही है ना बाश्या अगर फखीर हो जाए तो उसकी फखीरी में भी बाश्याहत नदर आती है लेकिन एक फखीर बाश्चा बन गया अफसास कि उस बाश्चा की बाश्चाहत में भी फखीरी नज़राई यही है चाय वाले काड़क चाय फुला चाय अरे बाबा मुल्क को चलाना चाय बनाना नहीं है तुम चाय वाले खे भूल जाओ आज वजीर आजम है वजीर आजम जैसे चलो वजीर आजम जैसे बात करो वजीर आजम जैसे दिखो सवाल यह है कि अब यह कौन सिखाएगा तो आज सो बरस जो इस मुल्क पे हुकुमरानी करा वो बाशाख जो शायद आज फ़खीर है वो मैं हो आजा मैं सिखा सही है न आप बताओ अजीब औ गरीब हाल हो चुका मुल्क का इस वास्ते भाई जिम्मेदारी दिये तो देख समझ के देना अब हरेक के हाथ में देदी है तो यही हाल होता लोग बोले अकबर साथ लोग इत्ते परेशान है और आप हसी मजाद दिल लगी कर रहे है अरे भाई लोगों की परेशानी में मैं भी परेशान मेरी परेशानी कम नहीं मगर मगर मैं उन लोगों से कहूंगा जो लोग 2014 में इनको ओड़ दिये थे खुदा के लिए एंदा वो गलती मस्थब आपने भाई हम दिये ही नहीं ना कभी देंगे क्या बाबरी मजजिद को गिराने वालों को मौड़ दे सकते क्या गुज़रात को जलाने वालों को दे सकते क्या ऐसान जाफरी को जिनदा जलाने वालों को दे सकते क्या नहीं हम न दिये थे न कभी देंगे मगर एक बात कहोगा candy किसी को तबाब बर्बात करना चाहता है ना तो ठाल्लाव उससे उसकी इज़त अच्छे दिन वा क्या दिन आ गए लेनों में खरे ले क्या अच्छे दिन क्या इस अच्छे दिन के वास्ते और दिये थे देने वाले अरे आप बताईए अरे आज अपोजीशन में वो ताकत नहीं है इनसे पूछने की आज बोल रहे हैं ऐसा करेंगे वैसा करेंगे धाइ वरस में क्या करें क्या करें वताईए कुछ नहीं करें हिंदुस्तान की तवज्यों को हटाते रहे रोजगार से हटाए माशी पस्मांदगी से हटाए इनकी सारी नाकामियों से हटाए कभी लग जिहाद की बात कभी घर वापसी की बात कभी बीव बैन की बात कभी रामजादे फुलाजादे की बात कभी राम का खून बोले कभी गोबरदार रही कभी गाउरक्षक कभी है अरे हिंदुस्तान को लग जिहाद धर वापिस ही गाउरक्षक की जुरत नहीं है हिंदुस्तान को दो वक्त की रोटी की जुरत है रोटी तो नहीं दिये खतारों में खड़ा दिये और फिर बोलते हैं के काला धन, काला धन, काला धन बन कर रहा हूँ